पालक मनितरी के साथ आपकी बैठक हुई है क्या कहने चाहेंगे लेवर कॉलोनी के इश्कुप लेटर अभी तो सब सुचना है उन्होंने लिए है सभी लोगों से हम लोगों ने भी वही कहा है कि अचानक ऐसे यह कारवई नहीं होना चाहिए जो कारवई करने की बात हो रही इस पर विचार के यह फैसला लेना चाहिए कि इनका रियापलिजेशन कैसा किया जाए को में कैसा किया जाए इनका पुनर वसन कैसे किया जाए उसके उपर तफसिल से सब बाते हम लोगों की हो गई अब वह बैटके निरना लिंग यह भी क्या कैसे करना है कैसा नहीं करना ह में क्या करना क्या नहीं करना है हम तो थाम तरीके से लोगों के साथ खड़े वह हैं कि वह इनकी खिलाब कर वहीं नहीं होना चाहिए तो आज जो है कोर्ट में रीट पेटेशन दाखिल हुई है वह भी सर्कुलेशन मिला नहीं मिला क्या चर्चा हाई कोट में चल लए वह भी देख रहे हैं सब्सक्राइब इनके साथ में भी बाचिछ चल देए कि इन लोगों को रिलिफ मिलना चाहिए उसकी पूरी कोशिश हम कर रहे हैं हमें उम्मीद है कि यह रिलिफ इनको मिलेंगी लोगों के हिस्त में फैसला आने चाहिए चर्चा कर रहे हो कि इसमें क्या करना चाहिए तो भी चर्चा के बाद पर बात करते हैं लेकिन सब्सक्राइब बाते बराबर साथे तमाम लोग यही बात कर रहे हैं उसके लिए तो हम यहाँ हैं कि उनको रिलिफ मिलना चाहिए औ को भी बोलता है नवाब की अभी अब यह सब बाते तो देखो यह लीगल बाते है डाकुमेंटली बाते है इसके उपर हम बहुत तफिल से चर्चा टीवी के उपर कैमेरे के सामें नहीं कर सकते लेकिन इतना जरूर है कि पचासा चालीस साल रहने वाले को अचानक हटाया नही की सरकार है यह कोई तुबला की फर्मान नहीं है कि इधर हुकुम दे और इधर लोगों को रोड पे लेके आ जाए यह किसी भी सेकुलिजम पार्टी के दौर में ऐसा नहीं हुआ करता है अगर इस तरह का माहूल अगर होंगा तो हम उसके खिलाफ जाएंगे अगा तो हम उ कॉलिशन की सरकार है एक किसी की सरकार नहीं है जो भी निरने होंगा मिले जुले बाचिस से निरने होंगा और हमें उम्मीद है हम अपना प्रिशर बना कर यह मुद्देव को लोगों के हित में मनवाएं कर दो प्रिजद धाइंगे घुटी को लोगों के लिए को भी जाएंगे होंगा हूंगे जाला होंगा हम उपना प्रिश को बना कर दो एक इजसे होंगे अजसे एक किलिए